स्वागत है आप सभी का फिर से NCIT COMPUTER चैनल में। लिब्रे ऑफिस में आज की वीडियो में हम आपको LibreOffice Impress के बारे में बताने वाले हैं। इससे पहले हम आपको बता दें कि अगर आपने हमारा लिब्रे ऑफिस राइटर और लिब्रे ऑफिस कैल्सी के बारे में अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हैं। पूरा हमने मेनू वाइज वीडियो आपको दिया है, किस मेनू के अंदर कौन सा कमांड दिया गया है और उसका क्या वर्क है, हमने आपको पूरा डिटेल में बताया है। तो आज हमारा टॉपिक है LibreOffice Impress. ये हमारा पहला वीडियो होगा जिसमें हम आज आपको LibreOffice Impress के बारे में बताने वाले हैं। साथ ही हम इसको कैसे Download करेंगे और कैसे हम अपने सिस्टम में इंस्टॉल करेंगे, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन के रूप में हम बताना चाहते हैं लिब्रे ऑफिस का क्या यूज़ है। लिब्रे ऑफिस के बारे में हम आपको बता दें कि LibreOffice Impress लिब्रे ऑफिस का ही एक भाग है जो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के रूप में प्रयोग होता है। LibreOffice Impress एक प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है जो एम एस पावर पॉइंट की तरह कार्य करता है। आपने माइक्रोसॉफ्ट का पावर पॉइंट पढ़ा हुआ है, उसी तरह ये विकल्प भी, इसके विकल्प भी काम आते हैं जिसमें यूज़र स्लाइड को बनाकर अपने प्रेजेंटेशन को दिखा सकता है। साथ ही इसमें टू डी एनिमेशन जैसे विकल्प का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो। इसमें आप चार्ट, ऑब्जेक्ट, टेक्स्ट, मल्टीमीडिया को भी आप शामिल कर सकते हो और उस पर एनिमेशन और विशेष प्रभाव का भी प्रयोग कर सकते हो। इसमें बनने वाली फाइल का जो एक्सटेंशन होता है डॉट ओ डी पी होता है। साथ ही आपको बता दें कि LibreOffice Impress में आप स्लाइड को बनाकर उसको फॉर्मेट करने के साथ-साथ उसमें ऑडियो, इमेज और वीडियो का भी प्रयोग कर सकते हैं और किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म पर इसको आप शेयर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको जो है LibreOffice Impress को Download करना बताना चाहते हैं। हम इसको दो तरह से Download कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि आपके सिस्टम में जो भी ब्राउज़र है उसको आप ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ एड्रेस बार में आपको टाइप करना होगा W W W LibreOffice dot O R G. आप इस पर टाइप करने के बाद इंटर बटन को प्रेस करिएगा। ऐसा करते ही आपके सामने देख सकते हैं Libre Office dot O R G का जो होम पेज है ओपन हो चुका है। यहाँ देख सकते हैं जो लेटेस्ट वर्जन है Libre Office seven point two is here. आपको यहाँ डाउनलोड नाउ पे क्लिक करना होगा। डाउनलोड नाउ पे क्लिक करते ही हमारे सामने अगला पेज खुलेगा। आप यहाँ देख सकते हैं लिब्रे ऑफिस 7.2.5 का ये वर्जन, लेटेस्ट वर्जन आ चुका है जो विंडोज़ 64 बिट्स के लिए बना हुआ है। आप यहाँ डाउनलोड बटन पे क्लिक करें और इसको Download कर लें। ये पहला तरीका होगा लिब्रे ऑफिस को Download करने का। दूसरा तरीका आपको हम बता दें कि जो भी वर्जन आप लिब्रे ऑफिस का यूज़ कर रहे हो उसको आप ओपन कर लें। ओपन करने के बाद आपको हेल्प मेनू के अंदर जाना होगा और हेल्प मेनू में आप यहाँ देख सकते हैं चेक फॉर अपडेट का ऑप्शन दिया गया है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने चेक फॉर अपडेट का विंडो खुल जाएगा। अब यहाँ देख सकते हो स्टेटस में आपको दिखा रहा है Libre Office 7.2.5 is available, यहाँ पे देख सकते हैं। और हमारे सिस्टम में जो पहले से इंस्टॉल है वो 7.0.4 है आपका। अगर हम चाहते हैं कि 7.2.5 को हम Download करें तो आप यहाँ डाउनलोड बटन पे भी क्लिक करके आप इसको Download कर सकते हैं। तो ये दूसरा तरीका होगा Download करने का। जो भी पुराना वर्जन आप यूज़ कर रहे हो उस पुराने वर्जन में आपको ये विकल्प मिल जाएगा। यहाँ से आप अपने पुराने वर्जन को नए वर्जन में अपडेट कर सकते हैं। तो हम इंस्टॉल कर लिए हैं, ऑलरेडी हम इंस्टॉल कर चुके हैं Download करने के बाद।
अब यहाँ देख सकते हैं कि LibreOffice Impress हमारे सामने खुला हुआ है। मैं इसको फिर से एक बार ओपन करता हूँ। आपको यहाँ सर्च बॉक्स पे जाना है और यहाँ से आपको LibreOffice Impress को क्लिक करके ओपन करना है। जैसे आप LibreOffice Impress को ओपन करिएगा, आपके सामने इस तरह का विंडो खुल के आएगा, जिसमें सबसे पहले आप देख सकते हो सिलेक्टेड टेम्पलेट्स का विंडो आ रहा है। यहाँ से आप पहले से बने हुए LibreOffice Impress में टेम्पलेट्स को आप सिलेक्ट कर सकते हो। स्लाइड को बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा। ये सब टेम्पलेट्स आपके दिए गए हैं। यहाँ देख सकते हैं कैटेगरी दी गई है, जहाँ से आप अलग अलग टाइप की कैटेगरी को प्रेजेंटेशन के रूप में आप प्रयोग कर सकते हो। यहाँ देखिए कैटेगरी पे क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे ऑल कैटेगरीज दी गई है, माई टेम्पलेट्स दिया गया है, बिजनेस करस्पॉन्डेंस दिया गया है। ऐसे ही बहुत सारे टेम्पलेट्स जो आपके कंप्यूटर में पहले से LibreOffice Impress के अंदर दिए गए हैं। जिसको भी आप प्रयोग करना चाहते हो, जिसको भी आप स्लाइड के रूप में प्रयोग करना चाहते हो, आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो। सपोज हमको अगर ये लेना है तो हम इस पे फोकस वाले पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जैसे ओपन करेंगे हमारे सामने जो है कुछ इस तरह का स्लाइड हमारे सामने खुल के आ जाएगा, जिसमें आप देख सकते हो कि ऑलरेडी इसमें चार स्लाइड्स है दिए गए हैं। अगर आप इस तरह के टेम्पलेट्स का प्रयोग नहीं करना चाहते हो और आप चाहते हो कि हम खुद का जो अपना स्लाइड जो है बनाएं, उसका डिज़ाइन बनाएं, साथ ही हम उसके ऊपर जो भी इफेक्ट डालना चाहते हैं वो इफेक्ट भी डाल सकें, तो आपको क्या करना होगा, मैं इसको क्लोज़ कर देता हूं। और क्लोज़ करने के बाद हमने कहा कि फिर से आप इसको अपने Impress को दोबारा ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद मैंने कहा कि यहाँ अगर टेम्पलेट्स को यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ क्लोज बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लोज पे क्लिक करते ही सामने आप देख सकते हो आपके सामने जो है इस तरह का लुक जो है खुल जाएगा Impress का जो है, जिसमें आपके सामने यहाँ देख सकते हो एक पेज खुल के आ रहा है। इस पेज को हम स्लाइड बोलते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हो कि अनटाइटल वन LibreOffice Impress के नाम से यहाँ टाइटल में आपको ये मैसेज शो कर रहा है। यानी जब भी हम LibreOffice Impress को ओपन करते हैं तो हमारे सामने जो पेज खुलता है, जो स्लाइड खुलता है, उसका जो टाइटल होता है वो अनटाइटल वन के नाम से ओपन होता है। उसके नीचे आप देख सकते हो कि यहाँ मेनूज दिए गए हैं। उसी तरह जैसे आपने LibreOffice Writer के अंदर और कैल्सी के अंदर आपने देखा है, ठीक उसी तरह यहाँ भी आपको मेनूज दिए गए हैं और हर मेनू के अंदर उसका अपना कमांड दिया गया है। यहाँ से आप देख सकते हो फाइल से संबंधित जितना वर्क है यहाँ पे उसके कमांड दिए गए हैं। एडिट से संबंधित जो कमांड है वो एडिट मेनू के अंदर दिए गए हैं और व्यू से संबंधित जो कमांड है वो इसी तरह हर मेनू के अंदर उसका अपना कमांड जो है दिया गया है, जिसका हम स्लाइड बनाते समय हम प्रयोग कर सकते हैं। इसके नीचे आप देख सकते हो मेनूज के नीचे जो है आपका यहाँ पे स्टैंडर्ड टूल बार दिया गया है, जहाँ से आप यहाँ पे नया स्लाइड ओपन कर सकते हो। पहले से बने हुए स्लाइड को आप यहाँ से ओपन कर सकते हो। यहाँ से आप बनाए जा रहे स्लाइड को सेव कर सकते हो। यहाँ से आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हो पीडीएफ के रूप में। यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हो। यहाँ से कट, कॉपी, पेस्ट जैसे विकल्प को आप यूज़ कर सकते हो। ठीक उसी तरह जैसे आपने LibreOffice Writer और LibreOffice Calc के अंदर आपने टूल बार का यूज़ किया है, उसी तरह ये टूल बार भी आपको प्रयोग करना है। अब देखें उसके नीचे की तरफ से आप देख सकते हैं ड्राइंग का टूल बार दिया गया है। अगर आप स्लाइड बना रहे हो तो उसमें इस तरह के ऑब्जेक्ट या इस तरह के शेप की ज़रूरत आपको पड़ सकती है, इसके लिए ये टूल बार भी दिया गया है।
अब यहाँ देखें टूल बार के नीचे आप यहाँ देख सकते हैं आपका स्लाइड पेन दिया गया है, यानी जितने भी स्लाइड आप यहाँ बनाओगे इस पेन यानी इस पट्टी के अंदर आपको वो सभी स्लाइड्स है दिखाई देंगे। जैसे आपने देखा है कि अभी हम टेम्पलेट्स को ओपन किए थे तो हमारे इस फाइल के अंदर जितने भी टेम्पलेट्स हमने बना रखे हैं या हमने ओपन कर रखे हैं उनको यहाँ पे इस स्लाइड पेन के अंदर लेफ्ट हैंड में शो करता है और जिस स्लाइड को हम सेलेक्ट करेंगे वो यहाँ आपको सिलेक्टेड स्लाइड के रूप में यहाँ आपको शो करेगा नॉर्मल व्यू के रूप में जाए। इसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं राइट हैंड में एनिमेशन पेन दिया गया है। जो भी हम स्लाइड बनाएंगे और उसके ऊपर जो इफेक्ट डालेंगे, जो भी प्रभाव डालेंगे, वो एनिमेशन पेन के द्वारा और एनिमेशन पेन के अंदर ही व्यू होगा। इसके बाद यहाँ देख सकते हैं साइड बार दिया गया है जिसमें हम लिब्रे ऑफिस राइटर और कैल्सी की तरह इसका भी हम प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ से हम प्रॉपर्टीज़ को ओपन कर सकते हैं, यहाँ से स्टाइल को ओपन कर सकते हैं, यहाँ से गैलरी को ओपन कर सकते हैं, नेविगेटर को ओपन कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पे बहुत सारे विकल्प जो है दिए गए हैं। सबसे नीचे की तरफ जो आपका यहाँ स्टेटस बार दिया गया है, जहाँ पे आप देख सकते हो कितने स्लाइड आपकी इस फाइल के अंदर बने हुए हैं वो यहाँ पे आपको शो करेगा। यहाँ पे आपका आपको यहाँ पे कोऑर्डिनेट शो करता है कि आप एक्स अक्ष और वाई अक्ष पे कितना मूव कर रहे हैं वो यहाँ शो करता है। इसके साथ ही आप यहाँ देख सकते हो कि लैंग्वेजेज कौन सा यूज़ कर रहे हो इस स्लाइड के लिए, और यहाँ पे जूम आउट और जूम इन का विकल्प दिया गया है। यहाँ से आप अपने स्लाइड के व्यू को छोटा और बड़ा कर सकते हो। तो ये है आपका LibreOffice Impress का इंट्रोडक्शन, और हमने आपको बताया है कि कैसे इसको Download करना है और कैसे इंस्टॉल करना है। साथ ही हमने LibreOffice Impress का जो है फर्स्ट वीडियो में आपको कुछ जानकारी दिया है। तो उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगली जानकारी में हम आपको स्लाइड को कैसे बनाना है और कैसे मेनूज़ के अंदर दिए हुए जो विकल्प हैं इनका प्रयोग करना है, अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।